सबको मेरा प्रणाम है, नमस्कार है। प्यारे बच्चों, एनटीपीसी 2024 में ग्रेजुएट लेवल और अंडर ग्रेजुएट लेवल में जो TYPING का मामला है, बच्चे ये सोच रहे हैं कि sir graduate level under graduate level form तो हम भर रहे हैं, लेकिन हमको TYPING नहीं आता है, हम क्या करें? TYPING वाले पोस्ट तो हमारे होंगे ही नहीं, हम तो उसके लिए एलिजिबल हैं ही नहीं। तो उनके लिए ये वीडियो है, एकदम छोटा सा दो तीन मिनट का, ध्यान दीजिएगा, हम समझा देते हैं। TYPING वाला TYPING मेंस के समय भी किया जा सकता है। अगर आपका पीटी निकल जाएगा तो मेंस और पीटी के बीच में जो गैप होता है उसमें आप TYPING सीख सकते हैं, एकदम उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। और एक बार एक चीज और, ग्रेजुएट लेवल में दो पोस्ट में है, senior clerk cum typist, junior account assistant cum typist, ये दो पोस्ट में ग्रेजुएट लेवल में है। अंडर ग्रेजुएट लेवल में अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, ये दो दो पोस्ट में जो है graduate level under graduate level में TYPING है। तो आप इसके लिए एकदम निश्चिंत रहिए। ये जो आपका पीटी से लेकर और मेंस तक के बीच का जो गैप होगा, जो आपका पीटी से लेकर और मेंस के बीच का जो गैप होगा ना, इसमें आप TYPING बहुत आसानी से सीख पाइएगा। इसलिए आप TYPING ये मत सोचिए कि मेरा तो खाली स्टेशन मास्टर हो पाएगा, बाकी नहीं हो पाएगा। तो मेरे दोस्त आपका सब होगा। आप पीटी से मेंस के बीच में आप TYPING सीख सकते हैं, या तो हिंदी में या तो इंग्लिश में। और एक बार अगर आप TYPING पास कर गए तो दोनों के लिए पास माना जाएगा ग्रेजुएट लेवल में। एक बार अगर आप TYPING पास कर गए तो दोनों के लिए पास माना जाएगा अंडर ग्रेजुएट लेवल में। दो बार, ऐसा नहीं है कि दो पोस्ट है तो दो बार TYPING होगा, दो पोस्ट है तो दो बार TYPING होगा। एक बार आपने TYPING पास कर लिया तो एक बार TYPING पास कर लिया तो दोनों पोस्ट के लिए हो जाएगा। इसमें भी फिर एक बार TYPING पास कर लिया, दोनों पोस्ट के लिए हो जाएगा। और दोस्त मेरे, फिर से मैं बता दूं, आपको TYPING के लिए एकदम टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पीटी और मेंस के बीच में आप बहुत आसानी से TYPING सीख सकते हैं, जो स्पीड रिक्वायर्ड है। इसलिए आप टेंशन मुक्त होके आप अपनी पढ़ाई कीजिए। और आप टोटल सीट को देखिए, आप ग्यारह हजार प्लस सीट को देखिए, आरए के लिए आप एलिजिबल हैं एनटीपीसी में, आप टोटल सीट को देखिए। और भविष्य में भगवान करे ऐसा बुद्धि दे बोर्ड को और बोर्ड वैकेंसी को बढ़ा दे, ज्यादा संभावना है बढ़ने का। इसलिए आप इन सब चीजों से अलग हटते हुए खूब मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Thank you very much, love you all, नमस्कार।